नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नई शिक्षा नीति के बारे में और नए शैक्षणिक सत्र के बारे में, जो कि एक सितंबर से शुरू होने जा रहा है। कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक की वार्षिक परीक्षा नहीं होंगी। जी हाँ, जो आपके एनुअल एग्जाम होते थे, फाइनल एग्जाम्स, वो अब नहीं होंगे। क्लास नाइन टू ट्वेल्थ के फाइनल एग्जाम नहीं होंगे। नई राष्ट्रीय नीति के तहत अब प्रदेश में भी परीक्षा पैटर्न में परिवर्तन किया गया है। इसके तहत नौवीं से बारहवीं तक की इस बार वार्षिक परीक्षाएँ नहीं होंगी। नए परीक्षा पैटर्न में होम असाइनमेंट पर आधारित मासिक मूल्यांकन किया जाएगा। भी जो आपके बोर्ड एग्जाम्स होते थे वो अब नहीं होंगे और इस बार जो आपके इंटरनल असेसमेंट के आधार पर आपको मार्क्स दिए जाएँगे। और जो आपका नया नया शैक्षणिक सत्र है वो एक सितंबर से शुरू होगा और प्रश्न पत्र सीधे विद्यार्थियों के मोबाइल पर भेजे जाएँगे। मीन्स जो अभी आपके एग्ज़ाम होते थे वो स्कूल में कंडक्ट कराए जाते थे, लेकिन अब आपके एग्ज़ाम जो आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा वो डायरेक्ट आपके मोबाइल पर भेजा जाएगा और आपको घर से ही सॉल्व करके आप अपने स्कूल में आंसर शीट सबमिट करना होगा। माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश के अध्यक्ष राधेश्याम जुलानिया ने नई शिक्षा व्यवस्था की जानकारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दी। अब देख सकते हैं जो एक कुछ मेन पॉइंट है, आप यहाँ देख सकते हैं। अभी हम इनको डिस्कस करेंगे और पहले ऊपर कुछ पॉइंट दिए हैं, इनको जान लेते हैं। नौवीं से बारहवीं तक का पैटर्न बदल चुका है, जी हाँ, और एक सितंबर से नया शैक्षणिक सत्र शुरू होगा। विद्यार्थियों के मोबाइल पर आएँगे प्रश्न पत्र। अब यहाँ पे आपका जो कोर्स होता था वो अभी एक साल के अंदर पूरा किया जाता था, लेकिन अब यहाँ पे जो आपका नया शैक्षणिक सत्र शुरू हो रहा है वो एक सितंबर से शुरू हो रहा है, तो इस वजह से जो आपका कोर्स है वो छः महीने में पूरा किया जाएगा। अब यहाँ पे समय सीमा भी दी गई है, छः महीने के अंदर जो एक कक्षा का कोर्स रहेगा वो छः महीने के अंदर पूरा किया जाएगा। अब यहाँ पे जो दूसरा पॉइंट दिया है, यहाँ पे लिखा है एक यूनिट के लिए पंद्रह दिन का समय निर्धारित किया गया है। अब जो आपकी एक यूनिट कंप्लीट होती थी कम से कम उसमें पंद्रह से बीस दिन या फिर उससे ज़्यादा दिन लग जाते थे, लेकिन अब इसके लिए भी समय सीमा डिसाइड की गई है। जो आपका आपकी एक यूनिट होगी वो पंद्रह दिन के अंदर ही समाप्त करनी होगी। प्रत्येक यूनिट का बोर्ड द्वारा मूल्यांकन भी किया जाएगा, मीन्स बोर्ड के द्वारा मूल्यांकन किया जाएगा कि आपकी यूनिट है वो पंद्रह दिन के अंदर ख़त्म हुई है कि नहीं। और पेपर सीधे विद्यार्थियों के मोबाइल पर भेजा जाएगा, यहाँ पे साफ-साफ लिखा है। और प्रश्न पत्र आपका सौ नंबर का ही आएगा, आपको जैसा पता है। और इसमें से तीस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे। अभी तक ऐसा नहीं होता था, लेकिन इस बार होगा। तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर में रहेंगे और उसमें से तीन मार्क्स के जो क्वेश्चन रहेंगे वो दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे चार चार मार्क्स के। टोटल नंबर ऑफ मार्क्स रहेंगे वो हंड्रेड रहेंगे।
अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन पेपर हल करने के बाद जब आपका क्वेश्चन पेपर ख़त्म हो जाएगा तो आपको जो आंसर शीट होगी वो अपने विद्यालय में जमा करनी होगी और सत्तर प्रतिशत अंक विद्यालय द्वारा भेजे जाएंगे बा तीस प्रतिशत अंक बोर्ड परीक्षा के होंगे। अब यहाँ पे क्या लिखा है, जो आपके सेवेंटी परसेंट होते थे वो अभी तक बोर्ड परीक्षा के लिए जाते थे, लेकिन इस बार उल्टा हो रहा है, जो आपके तीस परसेंट होंगे वो बोर्ड परीक्षा द्वारा लिए जाएंगे और बाकी के सत्तर परसेंट आपके स्कूल द्वारा दिए जाएंगे। अब इंटरनल मूल्यांकन के सत्तर प्रतिशत बोर्ड परीक्षा के अंकों को जोड़कर रिजल्ट तैयार किया जाएगा। जी हाँ, अब आपका जो रिजल्ट है वो सत्तर प्रतिशत होंगे। आपके इंटरनल असेसमेंट के इंटरनल जो प्रोजेक्ट वगैरह होता है उसके सत्तर मार्क्स होंगे और बाकी तीस मार्क्स होंगे आपके बोर्ड परीक्षा के। तो ये थी हमारी नई शिक्षा नीति, जो कि नया शैक्षणिक सत्र जो कि एक सितंबर से लागू होगा कक्षा नौवीं से बारहवीं के लिए। तो वीडियो को Like करें, अभी तक आपने वीडियो को Like नहीं किया है, अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लें और बाजू में दी हुई बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको ऐसे ही अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। धन्यवाद।